क्योंकि जो संग होता है वो शिकारी होता है। जो संग होता है शिकारी होता है, और जो संग से अलग चला जाता है वो शिकार बन जाता है। ये
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
संघ अपनी गति को तेज करता जा रहा है, कोई व्यक्ति उसको तेज नहीं कर रहा है। कोई व्यक्ति ये सोचे या व्यक्ति का समूह ये सोचे कि हम संघ की गति को तेज कर रहे हैं, ऐसा मान, ऐसा अभिमान, ऐसा प्रशंसा या ऐसा ख्याल अगर किसी के मन में आता है या कोई व्यक्ति ऐसा सोचता है, तो वो बहुत पहले से व्यक्ति यहाँ है, वो तब भी संघ को गति दे सकता था, मगर ऐसा नहीं है। गति प्राप्त करने का संघ का नेचुरल टाइम चल रहा है, नेचुरल प्रोसेस। बुद्ध जैसे जो लोग होते हैं वो बता के जाते हैं कि ये जो आइडियोलॉजी हमने डेवलप की, हमने डिस्कवर की, हमने जो प्रकृति है उसे निकाल के लेके आए, खोजी हमने, इसकी एक आयु है, एक उम्र है, और इसकी आयु बढ़ाने के तरीके हैं और इसकी आयु घटाने के भी तरीके हैं। तो बुद्ध जैसे व्यक्ति अपने विचारों की जो क्रांति का पहिया चलाया, उसकी स्पीड ज्यादा देर तक चलती रहे, उसके तरीके बता के गए। पर अनंत वो ये भी बता के गए कि एक आने के बाद में ये पहिया उल्टा चलेगा और मगर फिर कुछ समय बाद ये पहिया सीधा चलेगा, यानी ये चक्र चलेगा दोबारा से। और ऐसा टाइम जो उन्होंने बताया उसको आज सत्तर साल हो गए, यानी सत्तर साल पहले जब बाबा साहब ने ये पहिया दोबारा से चलाया संघ का, तो सत्तर साल में आज संघ यहां पहुंचा है। और हम संघ के नाम से काम नहीं कर रहे थे, हम काम कर रहे थे, हमको संघ की पहचान नहीं थी कि हमें संघ में काम करना है। कोई व्यक्ति ये कहे कि भी संघ में पहचान थी, हमें पहचान थी तो आया क्यों नहीं, पर समय आ गया कि हमें नेचुरल पहचान हो गई कि हमें संघ में काम करना है और संघ के लिए काम करना है, संघ के द्वारा काम करना है और संघी होना है, और हम पहले से संघी हैं। ये बात हम समझा नहीं रहे। कोई अगर ये कहे कि यहाँ जितने समर संघी हैं वो लगातार लगातार समझा रहे हैं, इस बात को सत्तर साल से लोग समझा रहे हैं। अब ये बात लोगों के खून में से, लोगों के जीन में से निकल के खुद ब खुद बाहर आ रही है।
जिसको एक बार भी हल्की सी भनक मिल रही है, जिसको एक बार भी हल्का सा संघ का पता मिल रहा है, जिसको एक बार भी समण संघ की संगति देखने को मिल रही है, जिसको एक बार भी समण संघ में आके बैठने का मौका मिल रहा है, जो एक बार भी समण संघ के फ़ोटो देख रहा है, जो एक बार भी वीडियो वीडियो देख रहा है, उसके अंदर जो समण संघ है वो निकल के बाहर आ जाता है। सत्तर साल का बेयकीन है, इसलिए तुरंत यकीन नहीं करता, पर जैसे जैसे देखता जा रहा है, कोई एक दिन, कोई एक महीने, कोई दो महीने, कोई साल, कोई छह महीने, कोई दो साल देखेगा, कोई तीन साल देखेगा, पर सबके अंदर इसका पहले से ही बीज है, क्योंकि हम पुराने संगी हैं, सारे पुराने संगी हैं, हमारा बच्चा बच्चा संगी है, इसलिए स्पीड अपने आप बढ़ रही है। मगर स्पीड जो अपने आप बढ़ती है, अगर समय कम हो और सारी मेहनत एक साथ लगाई जाए तो हम उसकी स्पीड को बहुत तेजी से बढ़ा सकते हैं, ऐसा बुद्ध ने करके दिखाया। ऐसा बाबा साहब नहीं कर पाए क्योंकि उनके पास में समय कम था। बुद्ध के पास 45 साल थे, मगर बाबा साहब तो छप्पन के बाद में बहुत तेजी से एक्सपायर हो गए, जैसी धमका झंडा गाड़ा, सेहत खराब थी उनकी, पर बुद्ध ने ये, कर, ये करिश्मा करके दिखाया। इसलिए हम सबको इस घूमते हुए पहिए को थोड़ा सा तेज करने की ज़रूरत है। और तेज करने का कोई पैसा नहीं है। तेज करने के लिए कहीं किसी के हाथ नहीं जोड़ने हैं, तेज करने के लिए किसी की पूजा अर्चना नहीं करनी है, तेज करने के लिए कोई आडंबर भ्रम पैदा नहीं करना है, तेज करने के लिए कोई झूठ नहीं बोलना है, सिर्फ़ उसको याद दिलाना है, सिर्फ़ उसको रिमेम्बर कराना है, उसकी मेमोराइज कराना है, उसको मेमोरी में दोबारा से इसको रिकॉल करना है। हम पुराने समर संगी हैं और अगर नहीं है तो तू सिद्ध कर दे। अगर सोचता है कि हम संगी नहीं है, हम संगठन वाले हैं, तो तू सिद्ध कर दे भाई। तो कोई भी भारत का जो समर संगी है वो ये सिद्ध नहीं कर सकता कि वो पुराना समर संगी नहीं है। सिर्फ़ उसको वहाँ तक पहुंचाना है, आपका काम खत्म। अगर आपने उसको एक बार ये बता दिया कि तू पुराना समर संगी है और समर संघ हमारा पुराना घर है, तो हमारे कष्ट बहुत तेज़ी से खत्म होते चले जाएँगे। संगीतियों में जितने लोग आ रहे हैं वहाँ कोई भाषण वाषण सुनने नहीं आ रहा, और अब भाषण खत्म से होते जा रहे हैं, क्योंकि अब भाषणों का खत्म मामला पैटर्न खत्म होता जा रहा है। संगतियों में अब सब्जेक्ट चलने लगे हैं, सब सब्जेक्ट पे बात होने लगी है, समण संघ के ऊपर बात होने लगी है, जुड़ने जोड़ने के ऊपर बात होने लगी है। विचारधारा हमें किसी की चाहिए नहीं, विचारधारा हमारे पास बुद्ध की, बाबा साहब की, महापुरुषों की बहुत ज्यादा है, तो भाषण का हम करेंगे भी क्या और भाषण खुद देके भी क्या करेंगे। इसलिए संगतियों में अब काम होने लगा है और जुड़ने जोड़ने के लिए मिलना मिलाना बहुत जरूरी होता है। तो संगति मिलने मिलाने का मेला का स्थान है, और जब संगति में लोग आते हैं तो वो इतने ज्यादा खुश होते हैं, इतने ज्यादा उत्तेजित होते हैं, इतने ज्यादा रिचार्ज होते हैं, इतने ज्यादा उनके चेहरे चमक जाते हैं, इतने ज्यादा उनके विश्वास बढ़ जाते हैं। ये इस कारण से नहीं है कि वो यहाँ संगति में आए और सारे, वो इस कारण से है क्योंकि उनको संघ के मिलने की और संघ की ताकत का जो उनके अंदर बीज है, जो गुण है और जो संघ को देख के उनमें ताकत आती है, उससे उनके चेहरे चमकते हैं, उससे उनका चेहरा खिलता है। वो इतने सारे बहन भाइयों को जब एक साथ देखते हैं और जब ये पता चलते हैं कि यहाँ पर कोई नेता नहीं, यहाँ पर कोई प्रधान नहीं, यहाँ पर कोई मंत्री नहीं, यहाँ पर कोई वीआईपी नहीं, यहाँ पर हम किसी लालच में नहीं आए, यहाँ हम किसी काम के लिए नहीं आए, यहाँ सिर्फ़ हम मिलने आए हैं, मिलने मिलाने आए हैं, जुड़ने जोड़ने आए हैं, तो ये ताकत हमारी बहुत तेजी से और बढ़ जाती है। इसलिए हर एक व्यक्ति जो भी समण संगी है, इस पहिए को घुमाने के लिए अपने अपने यहाँ संगति कराए। जब तक संगति ना करेगा, ना कराएगा, ना जाएगा, सिर्फ़ सुनता रहेगा, उसको इसका एहसास नहीं होगा कि वो संगी है। संगति में जाके एहसास होता है, अरे तू तो संगी है। वहाँ पता चलता है कि देखो ये हमारा संघ है और हम तो संगी हैं। कहने से इतना फ़ायदा नहीं होता जितना मिलने मिलाने से होता है। इसलिए पूरे देश में जितनी तेज़ी से संगतियों की बाढ़ आएगी, उतनी तेज से हमारा लाभ ज़्यादा होगा और हम उतनी तेज़ी से अपने पुराने जितने भी फ़ायदे हैं उनको ले सकते हैं। जितनी कम तेज़ी से हम मिलेंगे या जितनी कम तेज़ी से हम संगति करेंगे, उतनी देर लगेगी। और संगति में कोई पैसा खर्च नहीं हो रहा है। संगति में जो वहाँ के स्पोक हैं वो कोई जगह देखते हैं, अगर फ्री की मिल जाए ठीक है, गर्मियों में फ्री की नहीं मिल रही है, जो फ्री की मिल रही है उसमें एसी वेसी का खर्चा देना पड़ता है, तो उठा लेते हैं वहाँ के स्पोक, क्योंकि जब संगति करनी है तो फिर दस पाँच का हज़ार का मुँह क्या देखना, वो काम कर लेते हैं। खाना सब अपना अपना लेके आते हैं, सब नीचे बैठते हैं, सब गाना बजाना, और बल्कि वहाँ तो एक तरह से ऐसा माहौल हो जाता है कि मन नाचने को करता है। बच्चे वहाँ कूदते रहते हैं, बच्चे वहाँ चारों तरफ़ खेलते रहते हैं। वहाँ कोई भाषण सुनने नहीं आता, वहाँ कोई कंसेप्ट सुनने नहीं आता, वहाँ कंसेप्ट सब अनुभव करने आते हैं, कंसेप्ट को अपने शरीर में उतारने आते हैं, आँखों से देख के शरीर के अंदर ग्रहण करने आते हैं, कंसेप्ट का स्वाद वो चखते हैं, कानों से सुन चखते हैं, देखते हैं। वहाँ एक दूसरे को देख के खुशी होती है, एक दू, एक दूसरे को देख के मिलते हैं। यही असली कंसेप्ट है, जो कंसेप्ट वहाँ हम जीते हैं। पाँच छह घंटे के अंदर महीनों की धूल, सालों की गंदगी और दसियों हज़ार सालों की गुलामी एक झटके में दूर हो जाती है, एक झटके में दूर हो जाती है, पूरा यकीन और पूरा विश्वास आ जाता है। ये चमत्कार जिसको देखना हो, ये चमत्कार जिसको अनुभव करना हो, ये चमत्कार जिसको महसूस करना हो और जिसको डिप्रेशन आ रहा हो या जिसको डर लगता हो कि हम तो मारे जा रहे हैं या ऐसा हो रहे हैं या वैसा हो रहे हैं, या तो वो संगति में आए या संगति कराए। और अब संगतियों की जो स्पीड है और जो तादाद है वो बढ़ती जा रही है। चंदौसी की जो संगति हुई है, चंदौसी छोटा सा एरिया है, और वहाँ एक हफ़्ते के नो, नोटिस पे 700 आदमी आ गए। एक समय सौ आदमियों की संगति के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। अब सात दिन के नोटिस पे अगर 700 आदमी आ रहे हैं तो आप सोचिए कि जो अगली संगति होने वाली है वो कितनी बड़ी बड़ी होने वाली है। और ये सारी संगति नेचर से हो रही है, प्राकृतिक रूप से हो रही है। इनमें सिर्फ़ उनको जो संगति के, जो संघ के नियम है वो बताए जा रहे हैं। वो इतने बढ़िया नियम है कि लोगों को पसंद आते हैं और लोग उसमें खिंचे चले आ रहे हैं। सब एक तरफ़ से खिंचे चले आ रहे हैं। इसलिए जितने भी लोग यहाँ हैं, जो भी हैं, वो संगति कराएँ। कुछ समाज के अंदर मायूसी पैदा करने वाली बातें व्हाट्सएप पे, ग्रुप में, अखबारों में चलती रहती हैं। उन मायूसी करने वाली बातों को एक साइड रखें। जैसे समय समय पे आती रहती हैं। आज के समय क्या मायूसी की बातें चल रही हैं? आज के समय मायूसी की बातें चल रही हैं कि यूपीएससी के आईएएस का एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया हुआ है। ये हर साल आता है। तो हर साल आता है तो ज़ाहिर सी बात है जब रिज़ल्ट आएगा तो उसका कोई ना कोई टॉपर भी होगा, कोई ना कोई सेकंड नंबर पे भी होगा, थर्ड नंबर पे भी होगा। कुछ लोग चूँकि कुछ सीटें रिजर्व हैं तो जो शेड्यूल cast की रिजर्व हैं या जो शेड्यूल ट्राइब की रिजर्व हैं या जो ओबीसी के रिजर्व हैं, उनके लोग भी आते हैं, उनका राइट बनता है, उस राइट से वो आते हैं। तो उसमें जिन जिन लोगों के कैंडिडेट सफल हो जाते हैं, ज़्यादा नहीं है, दो चार पाँच कैंडिडेट होंगे, वो खूब प्रचार प्रसार करते हैं। आपकी बधाई है, आपकी आशीर्वाद से हमारा बच्चा बन गया, अब हमारा ये बच्चा बन गया, हमारे समाज का ये बन गया। कुछ cast पे ले आते हैं कि हमारी cast का ये बन गया, हमारी cast का वो बन गया। पूरे भारत में जो आईएएस काडर है उसकी जो सीटें हैं पाँच हज़ार से कम है और जो आईपीएस काडर है उसकी चार हज़ार से कम है। कुल मिला के दोनों आईपीएस और आईएएस की नौ हज़ार से कम है और सारी फिलअप रहती हैं ऑलमोस्ट। अगर आप परसेंटेज के हिसाब से भी लगाओगे तो पूरे देश में हज़ार के करीब हमारे लोग बैठेंगे। अगर एस सी एस टी को मिला लेंगे तो वो जो इक्कीस परसेंट बैठता है उसके हिसाब से बैठेंगे, दो सौ करीब जो दो हज़ार के करीब बैठ जाएँगे। और अगर ओबीसी का भी आना शुरू हुआ है, ओबीसी का भी अगर लगा लेंगे दस दस पंद्रह साल से, तो आप चालीस पैंतालीस परसेंट मान लेंगे। चालीस पैंतालीस परसेंट में ये चार पाँच हज़ार लोग बैठते हैं। चार पाँच हज़ार लोग एक साथ नहीं है। जो आईएएस और आई आईपीएस में आ जाता है या जो ऊपर के कैडर में आ जाता है, उस कैडर का ऐसा सिस्टम बना हुआ है अंग्रेज़ों के समय से कि वहाँ आदमी समाज से कट जाता है। उसको वहाँ साहब की तरह ट्रीट करते हैं, उसको वहाँ एक अडली मिलता है, घर में नौकर मिलता है, दफ्तर में नौकर मिलता है, पचास लोग आते हैं रोज सलाम ठोकते हैं। कहीं वो छोटे आदमी से बात करते तो कहते हैं जी अब तो आपका स्टेटस बड़ा हो गया, छोटे आदमी से क्या बात करनी है, वो उसको देखता नहीं। कमर अगर उसकी डॉक्टर कहते खराब है तो भी तन के चलता है, उसमें तनाव आ जाता है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे जो बाकी बच्चे हैं वो निकम्मे हैं। अगर 700 सीट है एक साल के अंदर है IAS IPS एलाइड की, और उसमें से 700 लोग लिए गए, तो ऐसा मतलब ये, ये नहीं है कि एक लाख जो बच्चे बैठे हैं उसमें वो सारे सारे निकम्मे और बेकार हो गए, या हमारे सारे बच्चे बेकार हो गए, या वो जो दो तीन लोग हैं वो वो इसमें कामयाब हो गए। ऐसा नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि अगर कट ऑफ़ लिस्ट जाती है 500 पे तो 500 तक के बच्चे कामयाब माने जाएँगे, जो 501 पे है वो कामयाब नहीं है। अगर कट ऑफ़ लिस्ट 600 पे जाती तो वो भी कामयाब हो जाते, पर सारे बच्चे कामयाब हैं। ये चीज़ें समाज में मायूसी फैला रही हैं और ये मायूसी इतनी ज़्यादा फैला रही हैं क्योंकि हमारे लोगों के दिमाग में जो गुलामी और जो मानसिकता है वो इस कदर भरी हुई है कि उनको लगता है कि अगर हमारे पास बहुत पैसा होगा तो हमारे सारे कष्ट दूर हो जाएँगे। हम अगर टॉप के लीडर होंगे, एमपी एमएलए बन जाएँगे, कैबिनेट मिनिस्टर बन जाएँगे, मिनिस्टर बन जाएँगे, राज्य मंत्री बन जाएँगे तो हमारे कष्ट दूर हो जाएँगे। उनको लगता है कि अगर हम टॉप ऑफिसर्स बन जाएँगे या ऑफिसर की श्रेणी में आ जाएँगे तो हमारे कष्ट दूर हो जाएँगे। उनको लगता है कि अगर हमारे पास में बहुत ज़्यादा खेत खलियान हो जाएँगे तो हमारे कष्ट दूर हो जाएँगे। ये जो जितने भी लोग हैं ये बहुत संख्या में कम हैं जो समाज से लगभग चले जाते हैं। इनका पे बैक टू सोसाइटी का परसेंटेज बहुत कम है। मैं बहुत लोगों को जानता हूँ क्योंकि दिल्ली में बैठा हुआ हूँ और यहाँ लगातार पूरी ज़िंदगी निकल निकल गई है। ये लोग पे बैक टू सोसाइटी में नहीं आते। इनका परसेंटेज एक परसेंट से भी कम है। इनसे इसलिए इनसे होप करना या उम्मीद करना कम है और बच्चों में निराशा ज़्यादा आती है और समाज में मायूसी ज़्यादा पैदा होती है। क्योंकि मायूसी इसलिए पैदा होती है कि हमारे सारे रास्ते और बंद हैं और हमको लगता है कि सारे बच्चे हमारे यहीं जाने चाहिए, सरकारी नौकरी में जाने चाहिए और टॉप नौकरी में जाने चाहिए। इसलिए हमारे लोगों के अंदर ही बहुत बड़ा कंपटीशन एक हो गया है। जितने लोग क्लास वन अफसर हैं या जो टॉप ऑफिसर्स हैं वो अपने बच्चों को चाहते हैं टॉप टॉप ऑफिसर्स बने,
लगाइएगा तो ताला मत लगाइएगा।
और जो बच्चे जो पढ़ रहे हैं वो चाहते हैं टॉप ऑफिसर्स बने, तो उनमें एक कंपटीशन की भावना ज़्यादा हो गई और निगेटिविटी ज़्यादा आ गई, मायूसी ज़्यादा आ गई। इससे हमारा समाज काफ़ी पीछे चला गया। पीछे इसलिए चला गया क्योंकि अपॉर्चुनिटी का जो नंबर है वो बहुत कम है। इस अपॉर्चुनिटी के नंबर को बढ़ाने का किसी भी समाज के टॉप ऑफिशियल ने या किसी भी समाज के बड़े आदमी ने कोई काम नहीं किया और ना ही काम हुआ है। आप अगर ध्यान दोगे और अच्छी तरह से पता करोगे तो ये पता करोगे कि बाबा साहब के बाद से ना तो हमारी सीटें बढ़ी हैं लोकसभा में और पार्लियामेंट में कहीं भी, वो उतनी की उतनी है, यानी अचीवमेंट वही की वही रही है। ना हमारी जितने भी ये टॉप ऑफिसर्स हैं, इन टॉप ऑफिसर्स ने कहीं कोई हमारे लिए रास्ते खोले हैं। कहीं भी आप ध्यान दोगे तो किसी ने कोई रास्ता खोला नहीं है। कोई इंडिविजुअल काम करता है वो अलग बात है। जो हमारे राजनीतिक लोग आए हैं, राजनीतिक लोगों ने थोड़े बहुत प्रयास किए हैं, मगर वो प्रयास ऊँट के मुँह में जीरा है। कोई बड़ा प्रयास नहीं हुआ है बाबा साहब के बाद में जो हमारे राइट्स कहीं बड़े हों। जो राइट्स बाबा साहब, जो अधिकार बाबा साहब लेके आए थे वो कम तो हुए हैं, मगर हमारे टॉप के लेवल के लोगों से इतने सारे लोग होते हुए भी वो घटे ही घटे हैं, बड़े नहीं है। इसका मतलब यह है कि जो टॉप लेवल है हमारा वो समाज के लिए काम नहीं कर रहा, या वो काम कर नहीं सकता, या काम करने लायक है नहीं, या वो काम करना चाहता है तो उसके पीछे समाज की बैक नहीं।
ये जो लास्ट वाला पॉइंट है कि वो काम करना भी चाहता है, उसके पीछे बैक नहीं है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जितने भी हमारे टॉप लोग हैं, खासतौर से गवर्नमेंट में बैठे हुए या जो ब्यूरोक्रेट्स में बैठे हुए हैं या जुडिशरी में बैठे हुए हैं, वो चाह कर भी हमारी मदद नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उनके पीछे संघ नहीं है, उनके पीछे शेल्टर नहीं है। और शेल्टर और संघ नहीं होने के कारण वो हाथ खींच के काम करते हैं, क्योंकि उनको पहले अपनी जान बचानी होती है। हर व्यक्ति का ये सिस्टम है कि भाई जो व्यक्ति होगा वो सबसे पहले अपने आप को बचाएगा। ये और ये नेचुरल प्रिंसिपल है, इसके लिए कहीं हमें दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए जो भी व्यक्ति होगा वो सबसे पहले अपना, अपने आप को बचाएगा, फिर अपने बच्चों को बचाएगा, फिर वो समाज के लिए बात करेगा। ऐसे बहुत कम बिरले हैं जो बच्चों को और अपने आप को बाद में रखते हैं, समाज को पहले रखते हैं। इनकी संख्या बहुत कम है। इसलिए जितने भी लोग हैं उन्होंने संघ पे कभी काम ही नहीं किया, उन्होंने अपनी बैक बनाने पे काम नहीं किया। उनको लगा कि हम इंडिविजुअल हाथ जोड़ जोड़ के बच जाएँगे, इंडिविजुअल काम कर करके बच जाएँगे, उससे हमारी जितनी स्ट्रेंथ बढ़नी चाहिए थी वो और कमजोर हो गई, कम हो गई। और castsystem के तहत में उन लोगों ने अपने आप को छुपा के या cast को हित दृष्टि से देख के बहुत सारे लोगों ने अलग हो गए और बहुत सारे लोगों ने बाबा साहब की उस बात का मिसयूज करके फायदा उठाया, जो टॉप रैंकिंग में चले गए कि हमको इंटरकास्ट मैरिज करनी चाहिए। बाबा साहब ने इंटरकास्ट मैरिज के लिए कहा था और उन्होंने इंटरवर्ण मैरिज कर दी। और इंटरवर्ण मैरिज करने से हमारे जो टॉप ऑफिशियल थे वो भी लगभग उधर चले गए, काफी हद तक जा चुके हैं। तो इंटरकास्ट करते तो और मजबूत होते हम, और इंटरवर्ण किया उन्होंने, वर्ण के तहत में किया तो सब कुछ चला गया हमारा, ये नुकसान और ज्यादा हुआ। हमारी जो एक सीट है, <clears throat> जो वो सीट हमें मिलती है और वो इंटरवर्ण में चली जाती है तो वो सीट पूरी खत्म हो जाती है हमारी, उसका हमें फिर फायदे की जगह नुकसान होता है। इस सारी स्थिति को और बच्चों को बचाने के लिए कहीं कोई टॉप लेवल आपकी मदद के लिए नहीं आ रहा। इसलिए जो जितनी हम बधाइयां देते हैं या जो जो कुछ हम करते हैं दे ले, ठीक है, अच्छी बात है, इससे उनका मनोबल बढ़ता है, पर समाज को कुछ नहीं मिलता है। समाज को मिलेगा जब वो जो टॉप लेवल के लोग हैं या तो वो संघ बनाए और संघ बना के वो रहें, और या मिलेगा जब हम लोग सारे संघ बनाए और उनको पीछे से मदद दें। तो वो अपना काम करें या ना करें, पर हमें अपना काम करना चाहिए, क्योंकि हम टॉप ऑफिसर्स में नहीं है, हम बहुत साधारण लोग हैं। सारी संगतियां जितनी भी हो रही हैं उनमें हम बहुत साधारण लोग इकट्ठे हो रहे हैं, उनमें कहीं वीआईपी नहीं आते हैं, बहुत इक्का दुक्का आते हैं जो शांति से बैठ बैठे रहते हैं, मगर जितनी संख्या में आने चाहिए उतनी संख्या में नहीं आते। बुद्धिजीवी नहीं आ रहे, प्रोफेसर नहीं आ रहे हैं, कुछ प्रोफेसर आते हैं क्योंकि हर एक व्यक्ति को ऐसा लगता है कि मैं यहाँ जो आया हुआ हूँ तो ये लोग मुझे अपना ऊपर माने और मेरी बात को सुने। मैं इनसे ज़्यादा बुद्धि में तेज हूँ, मैं बड़ा अफसर हूँ, मैं बड़ा पढ़ा लिखा हूँ, मैं बड़ा पैसे वाला हूँ, मैं बड़ा पोस्ट वाला हूँ, मैं कैबिनेट मंत्री हूँ, इसलिए मेरी बात को सुने। और हर व्यक्ति हमको जो ट्रीट करता है, वो ऐसे ट्रीट करता है जैसे हम कुछ नहीं जानते। हमारा मेंटल लेवल बहुत लोअर है, हमें कुछ नहीं पता है, बस वो जो कहेगा वो ठीक है, उसकी बात मानिए, यानी कि वो वहाँ भी सुपरमेस दिखाता है हमको। पर हमें जान बचानी है अपनी अपने बच्चों की, इसलिए हमें उन बातों का बुरा नहीं मानना। जो किया ठीक है, जैसे वो कर रहे हैं ठीक है, मगर अगर हम उनको शेल्टर देंगे तो बदले में हम उनसे फिर राइट्स ले सकते हैं, या ना भी देंगे तो फिर ज़बरदस्ती राइट लेने का हमारे पास तरीका आ जाएगा। इसलिए संघ एकमात्र ऐसा रास्ता है जो कि हमें बहुत नीचे रहते हुए भी, बेशक हमारे पास में बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें ना हो, बेशक हम टॉप ऑप्शंस ना हो, बेशक हम टॉप जुडिशरी में ना हो, बेशक हम कैबिनेट मिनिस्टर रैंक में ना हो, चाहे राज्य मंत्री ना हो, चाहे बेशक हम एमपी एमएलए ना हो, चाहे बेशक हम जमींदार नहीं है, चाहे बेशक हमारे पास में इंडस्ट्री नहीं है, चाहे बेशक हम दुकानदार नहीं है, <coughs> चाहे बेशक हम बहुत बड़े फार्मर नहीं है, या बेशक हमारी कोई बहुत बड़ा स्टेटस नहीं है, या हम सेलिब्रिटी नहीं है, पर फिर भी हम जीत जाएँ, सिर्फ़ इकट्ठे होने से जीत जाएँगे, क्योंकि उन सबको संघ की आवश्यकता है। जितना बड़ा आदमी होगा वो उतना ज़्यादा डरा हुआ होता है, उसको उतने ज़्यादा शेल्टर की आवश्यकता होती है। अगर हम इकट्ठे होते चले गए तो वो आपके संघ में, आपके संघ के पैर दबाने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। पर वो आपके संघ के पैर तभी दबाएँगे जब आप उनको ये दिखा दोगे कि संघ आपके पास वास्तव में वही है जो पुराना है। और हम इस सीढ़ी पर लगातार चढ़ रहे हैं, लगातार चढ़ रहे हैं, लगातार चढ़ रहे हैं, क्योंकि एक हफ़्ते के नोटिस पे अगर 700 आदमी इकट्ठे होते हैं, किसी एमएलए एमपी की ताकत नहीं कि एक हफ़्ते के नोटिस पे 700 आदमी इकट्ठे करते हैं। तो आपकी ताकत एमएलए और एमपी से तो ज़्यादा बढ़ गई है। आप यकीन मानिए कि दिल्ली के अंदर जितना बड़ा आपने यहाँ जमीला इकट्ठा किया, जितने सारे लोग आप यहाँ आए, यहाँ कैबिनेट मिनिस्टर की ताकत नहीं है कि उस हॉल को भर दे। मैंने बहुत मीटिंग देखी है 110, 120, 130, 200, बस छोटी छोटी मीटिंग होती है, अपना जी हजूरी हुई, अपना माला टोपी पहनी, अपना सोल वॉल उड़ा, अपना फ़ोटो खिंचवाए, निकल गए। ताकत नहीं है यहाँ, यहाँ लोग तरसते हैं, यहाँ पैसा देते हैं, यहाँ यहाँ बिज़नेस है, यहाँ पर झंडे बैले मिले उठाने के लिए लेबर मिलती है। मगर वो जो लोग जितने भी संघ में आए और जितने भी संघ में बढ़ते जा रहे हैं, आते जा रहे हैं, क्योंकि रास्ता हमारे पास, हम आगे बढ़ चुके हैं और पीछे जाने का रास्ता है नहीं, तो हमें आगे बढ़ना है। जब आगे बढ़ना ही है हमें, तो पूरी ताकत से और पूरे मन से बढ़ना है। इसलिए हर व्यक्ति को जुड़ना और जोड़ने के कॉन्सेप्ट में जुड़ना भी है और जोड़ने का काम भी करना है, और जुड़ने जोड़ने के काम में देर नहीं करनी है। ये जो यहाँ ए के सिंह जी मुझसे पहले आए थे अभी, उनसे लगभग एक महीने से ये कहा जा रहा, एक साल से कहा जा रहा था कि आप अपनी चंदौसी की मीटिंग लगाइए लगाइए लगाइए। वो कहते थे अच्छा मैं जगह देखता हूँ, वहाँ लगाता हूँ ये तो। पर आनंद फानन में एक हफ़्ते के अंदर उनको कहा कि आप मीटिंग लगाइए। और पूरा संघ लगा, पूरे संघ की ताकत लगी और पूरा संघ ने ये कहा कि मीटिंग होनी है तो होनी है, चैन से नहीं सोगा संघ। ये जो संघ के नीचे जड़ों में काम कर रहे लोग हैं, पूरी ताकत से सुबह पाँच बजे से लगे तो शाम के सात आठ बजे तक कमर टेढ़ी हो गई पर उठे नहीं। तो उन्होंने सबने फ़ोन संभाल लिए, उन्होंने सब कॉन्टेक्ट संभाल लिए और वहाँ जगह कम पड़ गई। तो संघ जहाँ लगता है वहाँ जंगल में मंगल कर सकता है और संघ जहाँ से हट जाएगा वहाँ वैसा ही वीराना छा जाएगा जैसे हमारे जीवन में बनाना अब से पहले छाया हुआ। इसलिए ये संघ की ताकत इतनी बड़ी ताकत है, इतनी ज़बरदस्त ताकत है, आप इसको अभी महसूस करना शुरू कीजिए और आप इसको महसूस तब कर सकते हैं जब आप संघ की संगति करवाएँगे और फिर देखेंगे क्या कमाल है। हम लगातार लगातार इकट्ठे होंगे, हर शहर में इकट्ठे होंगे, हर गाँव में इकट्ठे होंगे, फिर बड़ी जगह इकट्ठे होंगे, फिर साल में एक बार सारे इकट्ठे भी होंगे और हम लगातार बढ़ते जाएँगे। एक एक दिन वो आएगा कि जब हम इतने बढ़ जाएँगे कि हमारे कष्ट ऑटोमेटिक दूर हो जाएँगे, क्योंकि जो संग होता है वो शिकारी होता है, जो संग होता है शिकारी होता है, और जो संग से अलग चला जाता है वो शिकार बन जाता है। ये प्राकृतिक नियम है। जितने भी जानवर हैं जब तक वो संग में रहते हैं वो शिकारी होते हैं, चाहे कितने कमज़ोर है। मधुमक्खी कितनी भी कमज़ोर है पर जब इकट्ठे होकर चुपटती है, संग में चुपटती है तो शिकारी बन जाती है, अच्छे अच्छे को खा जाती है। जो चींटियाँ होती हैं छोटी छोटी सी, जब वो दस बीस तीस पचास चुपट जाती हैं, फिर आदमी कितना ताकत हो उसे नहाना ही पड़ता है, तब जाके वो छूटती है। अदरवाइज़ एक इधर काटे एक उधर काटे, पता नहीं चलता है। संघ में ताकत होती है उनकी, वैसे ही ताकत संघ के अंदर ऑटोमेटिक आ जाती है। संघ जैसे जैसे बनता जाएगा वैसे वैसे वो शिकार से शिकारी बनना शुरू हो जाएगा, और जब वो शिकारी बनना शुरू हो जाएगा तो शिकारी कभी भी प्रताड़ित नहीं होता, शिकार शिकारी तो प्रताड़ित करता है। तो हमारी जो प्रताड़ना है वो तो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगी, अपने आप, किसी से कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि फिर तो शिकार हमसे निवेदन करेगा, झुक के सलाम करेगा कि कहीं उसको प्रताड़ना ना ना मिल जाए। इस प्रोसेस में कहीं कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, क्योंकि हम पहले भी इसको कर चुके हैं, पहले भी हमने इसका फायदा लिया है और ये हमारे खून में है, ये हमारे नेचर में है। अगर आप ध्यान से देखोगे साल के अंदर तो हमने कोई नियम पहले से नहीं बनाया, सारे नियम बनते जाते हैं, जैसे जैसे ज़रूरत आती जाती है वैसे वैसे बनते जाते हैं। दिल्ली में एक जोड़ी जूते चोरी हो गए, कोई ले गया होगा उठा के, और चंदौसी के अंदर जूते बदल गए, कोई किसी का हजार का जूता उठा के ले गया, अपना सौ का छोड़ गया होगा। कोई वहाँ कोई नौकर होगा, चाकर होगा, कोई संगी तो होगा नहीं, क्योंकि संगी तो बहुत परिपक्व हो चुके हैं, संगी तो अपने जूते छोड़ के जा सकते हैं, किसी के लेंगे नहीं। पर चोर आ जाए कोई, वहीं का कोई हो, स्टाफ का कोई हो, जहाँ हम संगति करते हैं तो उसका तो कोई है नहीं।
तो आज यहाँ जो चंदौसी वाले लोग थे उन्होंने मंत्रणा की कि भाई अब हमको टोकनी में लगाने पड़ेंगे और जूता चप्पल के लिए हमें बाहर से दो आदमी हायर भी करने पड़ेंगे, किराए पर लेने पड़ेंगे ताकि देखभाल हो। तो समस्या आई तो समाधान भी निकालेगा संघ। तो ये समस्या पहले नहीं थी, क्योंकि पहले किसने सोचा था कि जूते चप्पल उतार के सात सौ आदमी बैठेंगे या दो सौ आदमी बैठेंगे या डेढ़ हजार आदमी बैठेगा। जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे समस्या आती जा रही है, और समस्या आती जा रही है तो समाधान भी आते जा रहे हैं। इसलिए ये नियम प्राकृतिक नियम है, आप बेफिक्र होके बेखटके होके इस पे चलो और इसके जो टेन गोल्डन रूल्स हैं उनको रट्टा मार लो, उनका उनका इतना रट्टा मार लो, क्योंकि किसी को भी आप बताओगे तो टेन गोल्डन रूल्स में सारा का सारा संघ आ जाता है। इसकी वीडियोज मैं बना दूंगा, चंदौसी के अंदर अगर वीडियो बनाई हो तो वहाँ टेन जो नियम थे, गोल्डन रूल थे, वो कैसे कैसे क्या क्या बेनिफिट हमें देते हैं उसके बारे में बताया था। नहीं तो कुछ समय बाद में वो ऑटोमेटिक सारी वीडियो आ जाएगी और सारे के सारे लोग काम पे लग जाए, क्योंकि संघ में विचार की आवश्यकता नहीं है, संघ में काम करने वालों की आवश्यकता है, काम की आवश्यकता है। विचार से कोई जंग नहीं जीती जा सकती, विचार काम का रास्ता खोलता है। हर विचार के लिए काम करना पड़ता है। कोई आदमी भाषण दे दे के क्रांति कर गया हो, नहीं हो सकता। भाषण देने के बाद में उस विचार को काम करने के लिए लाखों करोड़ों हाथ लगते हैं, तब विचार फलीभूत होता है, जब उसका फल आता है। कोई कहे कि क्या बोलते हैं, सिर्फ भाषण दे दिया काम खत्म हो गया। बुद्ध जैसे व्यक्ति भी बहुत कम बोला करते थे और पूरे दिन काम किया करते थे। बाबा साहब सभाओं में से बोलते थे या लिखते थे और पूरे दिन काम करते थे। हमारे सारे महापुरुष दिन भर काम करते हैं। ये तो भाषणबाजों की जो लाइन है ये अब पैदा हुई है। ये सत्तर साल में ये जो भाषणवाद है ये इतने पैदा हो गए, इतने पैदा हो गए कि भाषण ही क्या बोलते हैं सब चीज की समस्या लगने लगी, जबकि भाषण तो सबका बेड़ा गर्क करने वाला पैदा हो गया। अगर भाषणवाद के साथ साथ में कामबाज भी आते, काम करने वाले भी आते, कार्यकर्ता भी उसी हिसाब से होते तो बात बन जाती, मंच टूट जाती है। आजकल इतने भाषणबाज पैदा हो जाते हैं। मैंने 2006 में नागपुर में कार्यक्रम देखा था दीक्षा भूमि पे गोल्डन जुबली का। इतने आदमी चढ़े हुए थे मंच पे, इतने आदमी चढ़े हुए थे, इतने आदमी चढ़े हुए थे, मुझे ताज्जुब हुआ। मैं फोटो लाया वहां के खींच के, अरे भाई क्या कर रहे हो, क्यों इतने आदमी अगर एक एक मिनट भी सारे आदमी बोले नंबर ना आए कहीं, क्या फोटो खिंचवा रहे हो, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो। तो ये चीजें सत्तर साल में पैदा हुई हैं, पर संघ ने इन बीमारियों को एक झटके में खत्म कर दिया। और जैसे ये बीमारी खत्म हुई और जिन लोगों को ये बीमारी है वो तिलमिला रहे हैं, वो परेशान है, वो परेशान कोई बात नहीं, कोई आदमी अगर व्यसनी हो जाता है शराब का, सिगरेट का, गुटखे का, तंबाकू का, तो छोड़ता है तो थोड़ा कष्ट तो होता ही है, थोड़ा बहुत उन्हें कष्ट होगा, पर छोड़ना तो पड़ेगा, छोड़ेंगे नहीं तो बीमारी ये खा जाएगी। इसलिए जितने भी साथी हैं, जो भी साथी हैं, जहां भी हैं, वो सारे के सारे अपना संगति कराएं और संगति में आए, संगति में जाएं। चंदौसी के अंदर एक नियम पास हुआ है, वो नियम बड़े कमाल का है कि हमको दिन में तीन बार संघं नमामि करना है।
एक सुबह उठते ही संघम नमामि तीन बार जैसे हम करते हैं, जो लोग buddhist हैं वो बुद्धं शरणं गच्छामि भी कर सकते हैं, बुद्धं नमामि करें, धम्मं नमामि करें, संघ नमामि करें। जो लोग buddhist नहीं है, जिनका बुद्ध में यकीन नहीं है, वो खाली संघ में यकीन रखते हैं, वो संघ नमामि करें। तो सुबह को तीन बार संघ नमामि करनी है और उसके बाद दोपहर को खाना खाने के बाद जहां भी वर्क प्लेस है वहां तीन बार संघं नमामि करनी है और रात को सोने से पहले संघं नमामि करनी है। ये संघं नमामि कंपलसरी है, करनी है। और अब एक दूसरे को संबोधन में संघं नमामि भी जोड़ना है। जय भीम नमो बुद्धाय के साथ में संघं नमामि भी करना है। और संघं नमामि कहीं हम झुक के भी कर सकते हैं, ऐसे दोनों हाथ करके और ऐसे करके तीन बार, तीन बार किसी को हम जापानी स्टाइल में, वैसे इंडियन स्टाइल है तो जापानी स्टाइल में भी उसको संघं नमामि कर सकते हैं। कोई बीमार है तो गर्दन से तीन बार ऐसे करेगा तो वो कर, कर सकता है। ये संघं नमामि हमको फर्श से अर्श पे पहुंचा देगी, यानी जमीन से आसमान पे पहुंचा देगी। हमारे जो क्रियाकलाप हैं वो ऑलमोस्ट खत्म किए जा चुके हैं। हमारी जो दैनिक एक्टिविटीज हैं जुड़ने की वो खत्म की की है। हम सिर्फ बातों से जुड़ रहे हैं, हम एक्टिविटी से नहीं जुड़े हैं। ये एक्टिविटी हमारी है जो संघं नमामि के रूप में चलेगी। और ये तीन बार आपको हमेशा याद रखनी है। और हो सके तो व्हाट्सएप पे इसके फोटो भेजिए, हो सके तो इसकी जगह जगह भेजिए और जगह जगह इसका प्रचार प्रसार कीजिए, और जहां वर्किंग प्लेस में मिलते हैं ये हमको तेजी से जोड़ देगी। इसलिए संघं नमामि हमारे संबोधन का हिस्सा रहेगी। और मैं आपसे सबसे एक निवेदन करूंगा कि हम जब भी बातचीत स्टार्ट करें या बातचीत को खत्म करें तो संघं नमामि से स्टार्ट करें और संघं नमामि से खत्म करें। संघ को जितना हम नमन करते जाएंगे, संघ को जितना हम याद करते जाएंगे, उतना संघ हमारे खून में से, जीन में से बाहर निकलता जाएगा और हम उतनी तेजी से संघ में सब लोगों को जोड़ते जाएंगे। संघं नमामि। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu, sadhu.